हेलो एंड welcome, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल हेल्प और CUET preparation में। इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूं vinoba bhave university का। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन कैसे होते हैं, यहाँ का रैंकिंग क्या है, placement क्या है, सारी जानकारी मैं दूंगा इसी वीडियो में। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। हमेशा की तरह किसी भी संस्थान या कॉलेज का रिव्यू करने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ उससे जुड़ी हुई कुछ कैंपस फोटो और लोगो। तो आप लोग देख सकते हैं ये विनोबा भावे विश्वविद्यालय का लोगो है, जो कि झारखंड में स्थित एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। और ये आप कुछ फ़ोटोज़ देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, कुछ इस प्रकार से आपका दिखता है vinoba bhave university का मेन कैंपस। इससे बहुत सारे एफिलिएटेड कॉलेज भी जुड़े हुए हैं, उसके बारे में मैं वीडियो में आगे बात करूंगा, लेकिन अभी मैं सिर्फ इस यूनिवर्सिटी पे फोकस करूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ नैक से भी इनको मान्यता मिला हुआ है, नैक से बी प्लस प्लस का ग्रेड इन्होंने मिला हुआ है। और भी इसे A I U Delhi and S U London से भी मान्यता प्राप्त है। यानी कि अगर आप यहाँ से पढ़ते हैं तो पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ इंडिया का डिग्री रिकग्नाइज किया जाता हो वहाँ यहाँ का डिग्री काम कर जाएगा। यहाँ पे सभी प्रकार के कोर्सेज कराए जाते हैं, like science, social science, humanities, technology, medical science, homeopathy, law, Ayurveda, medicine, हर प्रकार के यहाँ पे कोर्सेज कराए जाते हैं। ओके, अगर हम बात करें इस यूनिवर्सिटी के बारे में तो पहले ये रांची में स्थित जो रांची यूनिवर्सिटी है उसी से ये इनके जितने कॉलेज थे उसे ये एफिलिएटेड था, लेकिन बाद में ये खुद का यूनिवर्सिटी बनाया जाता है उन्नीस सौ बानवे में, जब झारखंड और बिहार एक ही राज्य थे। उसी समय ये यूनिवर्सिटी बिहार के बिहार के हज़ारीबाग में बना था, जो कि अब झारखंड में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी और जैसा कि मैंने बताया इसको यूजीसी एंड नैक से बी प्लस प्लस का ग्रेड मिला हुआ है। कोर्सेज़ के बारे में मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, UG, PG, PhD, doctoral level सभी प्रकार के यहाँ पे कोर्सेस होते हैं। और अगर हम एंट्रेंस एग्ज़ाम की बात करें तो यहाँ पे यूजी के कुछ कोर्सेस हैं, जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम जैसे कोर्सेज जो नॉर्मल परंपरागत कोर्सेस होते हैं, वो नई शिक्षा नीति के तहत यहाँ पे आपका एडमिशन होगा CUET UG के थ्रू। उस तरह से अगर आप प्रोफेशनल कोर्सेज की बात करें, जैसे टेक्निकल कोर्स जैसे बीटेक की बात करें तो बीटेक में आपका जेई के थ्रू एडमिशन होगा, मेडिकल में नीट के थ्रू एडमिशन होगा। अगर हम बात करें यहाँ के रैंकिंग के बारे में तो आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे कि ये फर्स्ट रैंक इसको मिला हुआ है। Vinoba Bhave University is the rank first in Hazaribagh and two hundred seventy eight in India. दो सौ अठहत्तर रैंक है इसका, यानी कि पाँच सौ टॉप फाइव हंड्रेड के लिस्ट में ये यूनिवर्सिटी आती है और ये हज़ारीबाग में स्थित सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटी है। और बाकी के जो भी आप डेटा देख रहे हैं स्क्रीन पे वो अलग-अलग साल से अलग-अलग संस्थान द्वारा इसको दिया गया है। Vinoba Bhave University has been ranked one forty ninth among the all other. यहाँ पे दो हज़ार सत्रह में इसको एक सौ उनचासवां स्थान प्राप्त हुआ था, जिसे अब दो सौ अठहत्तर रैंक मिला हुआ है। ये तो रही रैंकिंग के बारे में बात। अगर हम यहाँ पे कोर्सेज़ के बारे में बात करें तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे सभी प्रकार के प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं, जिसका डिटेल मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। जिसमें आप प्रोफेशनल कोर्सेज़ की बात करें जिसमें काफ़ी सारे जो ऐसे स्टूडेंट होते हैं, मैं और जब ऑलरेडी काफ़ी सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी का और कॉलेज का रिव्यू कर चुका हूँ तो उसमें कमेंट जो आते हैं कॉमन कमेंट, उसमें बीटेक, एमबीए, एमसीए और बीएड जैसे कोर्सेज़ पे ज़्यादा फोकस किया जाता है और जो अधिकतर सवाल होते हैं इन्हीं कोर्सेज से रिलेटेड होते हैं। तो यहाँ पे मैं सिर्फ बीटेक के बारे में ज़्यादा चर्चा करूँगा और भी कोर्सेज़ के बारे में मैं आपको बताऊँगा। जिसे आप देख सकते हैं यहाँ पे बीटेक के जो जो ब्रांचेज हैं वो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। वीडियो को लंबा देखने के लिए अगर आप इन सारी जानकारी को डिटेल में जाना चाहते हैं तो आप कमेंट करेंगे, मैं इसके रिलेटेड एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा बीटेक के रिलेटेड अगर आप जाना चाहते हैं। अगर हम बात करें बाकी कोर्सेज़ का तो आप देख सकते हैं ये है मार्केटिंग मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये एमबीए के सब ब्रांचेज़ हैं, इनमें आप एडमिशन ले सकते हैं। ओके, अगर हम बात करें इस यूनिवर्सिटी के placement के बारे में जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, यहाँ पे जब placement के बारे में बात हो रही है तो इनके एफिलिएटेड कॉलेज और जो भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं सारे ही कॉलेजेस के मिला करके यहाँ पे placement के बारे में बात होगी। ऐसा नहीं है कि ये यूनिवर्सिटी में जो कोर्सेज होते हैं यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में उसके बारे में सिर्फ बात हो रही है। इनके जितने भी कॉलेजेस हैं उन सभी के एवरेज मिला करके यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप लोग देख पा रहे हैं vinoba bhave university का placement का रिपोर्ट मैं आपको दे रहा हूँ। यहाँ पे मैं काफ़ी सारे बच्चों का जो यहाँ पे स्टडी करते हैं इनके एफिलिएटेड कॉलेज में, कॉलेजों में अलग-अलग कोर्सेज़ करते हैं, चाहे वो प्रोफेशनल हो चाहे नॉन प्रोफेशनल हो, ट्रेडिशनल कोर्स हो, किसी प्रकार का कोर्स हो, उसमें एक बात मैंने कॉमन देखी है और ये कि किसी भी छात्र द्वारा यहाँ के placement के बारे में तारीफ़ नहीं किया गया है। इनफैक्ट कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो ये बता रहे हैं कि यहाँ से जो भी स्टूडेंट पढ़ते हैं वो हायर स्टडीज़ के लिए जाते हैं या गवर्नमेंट एग्ज़ाम या किसी और क्षेत्र में जाते हैं, लेकिन यहाँ पे placement का रेट काफ़ी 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 ज़्यादा कम है। आप देख भी सकते हैं इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी में यहाँ पे टोटल 199 ग्रेजुएट स्टूडेंट थे और placement 109 स्टूडेंट का हुआ है। Number of student opted for higher studies 8 और मीडियम जो सैलरी था 2 लाख के आसपास गया हुआ था। तो आप कह सकते हैं कि जो मैंने रिव्यू पढ़ा है अलग-अलग जगह से और जो मुझे डेटा मिल पाया है उसके हिसाब से मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे placement बिल्कुल ना के बराबर है इनके कॉलेजों में।